तीन दिन सिर्फ एक चम्मच घी में भून कर खा लो, 100 साल तक हड्डियों की कमजोरी, अनिद्रा, थकान, बुढ़ापा, कमजोरी, कमजोर आँखें, कैल्शियम की कमी, कमर, हाथ, पैर, जोड़ों और घुटनों का दर्द आपको कभी नहीं होगा। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे के बारे में बताएंगे जिसका प्रयोग करके आप अपने शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज कर सकते हैं। दोस्तों अपने पूरे शरीर को एडी से लेकर चोटी तक के पूरे शरीर को बिल्कुल निरोगी बनाकर रख सकते हैं और इन डॉक्टरों के चक्कर लगाने से बच सकते हैं। अपने शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बहुत अधिक बढ़ा सकते हैं। और दोस्तों वैसे भी आजकल वायरस का दौर चल रहा है और आज के समय में आपको अपने शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाने की बहुत अधिक जरूरत है। और दोस्तों ये नुस्खा आपके शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बहुत अधिक बढ़ा देगा, जिससे आप बहुत तरह की बीमारियों से बचे रहेंगे। दोस्तों यदि आप इस नुस्खे के सिर्फ एक चम्मच को घी में भूनकर हर रोज सेवन करते हैं तो दोस्तों इससे आपके शरीर की हड्डियों की कमजोरी दूर हो जाएगी, क्योंकि ये नुस्खा कैल्शियम का खजाना है जो आपके शरीर की कैल्शियम की कमी का इलाज करता है और आपके शरीर की हड्डियों को वज्र के समान मजबूत बना देता है, जिससे आपको कभी भी हड्डियों से जुड़ा कोई भी दर्द नहीं होता। दोस्तों यदि आपको अनिद्रा की समस्या है और आप इस अनिद्रा की समस्या की दवाइयां खाते खाते परेशान हो गए हैं और आप इससे सदा के लिए छुटकारा पाना चाहते हैं, तब भी दोस्तों ये नुस्खा आपके लिए एक वरदान की तरह काम करेगा। और यदि आप इसका सेवन करेंगे तब आपको आराम की नींद आएगी। ये अनिद्रा की बीमारी आपकी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। दोस्तों क्या आपको थकान रहती है या आपके चेहरे पर बुढ़ापा आ गया है या आपको लगता है कि अब आप बूढ़े हो गए हैं, तो दोस्तों तब भी ये नुस्खा आपके लिए एक वरदान की तरह काम करेगा, क्योंकि एक तो इस नुस्खे को लेने से आपके चेहरे पर ग्लो आ जाएगा, जिससे आपका बुढ़ापा आने की प्रक्रिया रुक जाएगी, क्योंकि आपके चेहरे पर जमा ग्लो बना रहेगा। दूसरा दोस्तों इस नुस्खे को हर रोज लेने से आप पहले से ज्यादा एक्टिवनेस फील करेंगे। जो आप हमेशा थका थका सा फील करते थे वो समस्या आपकी दूर हो जाएगी। दोस्तों इस नुस्खे को लेने से आपके शरीर की कमजोरी बिल्कुल दूर हो जाएगी, चाहे वो कमजोरी शरीर के किसी भी हिस्से में हो और किसी भी तरह की कमजोरी हो। ये नुस्खा हर तरह की कमजोरी का इलाज है। और दोस्तों क्या आपकी आंखों पर चश्मा लगा हुआ है और आप अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं और इस आंखों के चश्मे से छुटकारा पाना चाहते हैं, तब भी दोस्तों ये नुस्खा आपके लिए एक वरदान की तरह काम करेगा, क्योंकि ये विटामिन ए का भी सोर्स है। दोस्तों क्या आपके पैरों में, घुटनों में, जोड़ों में दर्द रहता है या कमर में दर्द रहता है या शरीर में आपको कहीं भी दर्द है, तब भी दोस्तों ये नुस्खा आपके शरीर के दर्द को दूर करने का काम करेगा, क्योंकि ये आपके हड्डियों को मजबूत करेगा, कैल्शियम की कमी का इलाज करेगा, जिससे कि आपको कमर, पैर, जोड़ और घुटनों के दर्द का कभी सामना नहीं करना पड़ेगा। इतना चमत्कारी है ये नुस्खा और इतना चमत्कारी है इस नुस्खे का रिजल्ट। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले जानते हैं इस नुस्खे के लिए आपको सामग्री क्या चाहिए। दोस्तों इस नुस्खे की जो सबसे पहली मुख्य सामग्री है वो है दोस्तों खसखस। और दोस्तों शरीर के लिए खसखस बहुत अधिक चमत्कारी है। इसका इस्तेमाल कब्ज जैसी समस्या से लेकर कैंसर जैसी घातक बीमारियों के इलाज के लिए भी किया जाता है। दोस्तों छोटे छोटे बीजों वाला यह खाद्य पदार्थ calorie, protein, fat, fibre, calcium, phosphorus, iron जैसे पोषक तत्वों से भरपूर है। दोस्तों इसका इस्तेमाल करके आप शरीर के आंतरिक स्वास्थ्य से लेकर अपने बालों और त्वचा को भी जमा बनाए रख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि आपने इस खसखस का प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों आपने करना क्या है, दोस्तों आपने एक चम्मच खसखस लेकर उसको एक चम्मच घी में भून लेना है। जैसे कि आपने क्या करना है, पहले एक चम्मच घी किसी फ्राई पैन में डालना है और उसमें अब एक आपने एक चम्मच खसखस मिला देनी है और उसको अच्छी तरह से भून लेना है। और भूनने के बाद ये हो गया आपका नुस्खा रेडी। दोस्तों आप इसको ऐसे ही चबाकर खा सकते हैं या इसको आप एक गिलास दूध लेकर उसको आग पर उबलने के लिए रख सकते हैं और उसमें इस खसखस को भूनकर डाल सकते हैं और अपने स्वाद के लिए मिश्री भी मिला सकते हैं। और इसका प्रयोग आप सुबह खाली पेट कर सकते हैं। यानी इन दोनों में से किसी भी तरीके से या तो आप ऐसे प्रयोग करें या इसको दूध में उबाल कर भी लें। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे कि आपके शरीर की कमजोरी बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी, आपके शरीर की हड्डियां वज्र के समान मजबूत हो जाएंगी, कैल्शियम की कमी दूर हो जाएगी, अनिद्रा, थकान, बुढ़ापा बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों आपको जोड़ों, घुटनों, पैर और कमर के दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा। दोस्तों यदि आपकी आंखों पर चश्मा लगा हुआ है तो वो भी उतर जाएगा। दोस्तों यदि आपके शरीर में खून की कमी है और आप अपने शरीर की खून की कमी का इलाज करना चाहते हैं तब भी दोस्तों ये नुस्खा आपके लिए एक वरदान की तरह काम करेगा और आपके शरीर के इस खून की कमी का इलाज करेगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज ही इस नुस्खे को अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने पूरे शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।